नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका भारत और न्यूजेलेंट के बीच में खेली जारा जा रहा है जबक eh दूसरे मुकाबले में भारतिय टीम ने न्यूजेलेंट को शांदार तरीके से 65 रनों से हरा दिया इस तरीके से भारत्य टीम 1-0 से इस स्रीज में बड़त बनाए हुए है अब दोस्तो न्यूजलेंड के लिए तीसरा T20 मेच करो या मरो का मुकाबला है जबकि भारत न्यूजलेंड की जमीन पर T20 स्रीज जीतने से सिर्फ एक जीत दूर है दोस्तो पिशले मुकाबले में भारत के लिए एक बार फिर स्टार बनकर सामने आई T20 तरास्टे क्रिकेट के नंबर एक बल्लेबाज सूरे कुमार यादव रहे इस भारत के बल्लेबाज ने शांदा T20 शतक जरते होई न्यूजलेंड की गेंदबाजों को बेहाल कर दिया सूरे कुमार यादव ने 51 गेंदों में नाबाद 111 रनों की काबर तोड पारी खेली जिसके दम पर भारत ने 20 अवर में 6 विकट के नुकसान पर 191 रनों का विशाल स्कोर खरा कर दिया था विशे दोस्तों बात करें आज के मुकाबले की तो आज के मुकाबले में न्यूजलेंड की टीम ने टोस जीत कर पहले बल्लेबासी करने का फैसला दोस्तों आप अपने खुद के मुबाईल फोन पर इसमेच के लाईव विप्रिमिंच देखना चाहते हैं आप Amazon Prime पर इसके लाइव स्ट्रीमिंग देख पाएंगे क्योंकि दोस्तो डिजनी प्लस होट स्टार पर इस बार इस मैच के लाइव स्ट्रीमिंग नहीं प्रसारित की जा रही वैसे दोस्तो समय समय पर मैच के तरह इसकोर अपडेट और हाइलाइट्स के लिए यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पर आपको तमाम जानकारियां समय समय पर मिलती रहेंगी वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है आज का मुकाबला कौन सी टीम जितेगी और मैन अव्द मैच कौन सा कि लाड़ी रहेगा कमेंड बुक्स में प्रेडिक्शन जरूर दीजिए सही जवाब देने वाले पांच भागिशाली विजिताओं को दिया जाएगा पांच सुरुपेगा नगत पुरुसकार धन्यवाद वंदे मातरम जे हिन जे भारत